देश में लगतार बढ़ रही पैट्रूल डीजल की कीमतों का विरूद करने के लिए अब युवा कॉंग्रेस के कारेकरता सडकों पर उतराए हैं इसी कड़ी में इंदोर शहर युवा कॉंग्रेसी कारेकरताओं ने अनूखा विरूद करते हुए धक्का रैली का आयोजन किया देखें एक खास रिपोर्ट पैट्रूल डीजल की बढ़ती कीमतों से युवा कॉंग्रेस नाराज सडक पर उतर कर कारेकरताओं ने किया अनूखा विरूद कार को धक्का देकर कारेकरताओं ने जताया विरूद विरूद कर रहे कारेकरताओं को पुलिस ने किया गिरफतार पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बेतहाशा बढ़ोत्री को लेकर अब युवा कॉंग्रेस ने विरूध की कमान संभाल ली है इस बीच इंदोर शहर युवा कॉंग्रेस ने भी अध्यक्ष रमीज खान के नैतरत्व में अनुखा प्रदर्शन करते हुए धक का रैली निकाली जो मधुमिलन से शुरू होकर रीगल चाराहत तक जानी थी लेकिन पुलिस ने रैली रोकने के व्यापक इंतजाम किये हुए थे बावजुद इसके युवा कॉंग्रेस ने रैली निकाल कर प्रदर्शन किया झाल बावज, जो युरथ, यूवा कांग्रेस के शहर अध्यक्ष रमीज खान के माने तो केंदर के मोदी सरकार को जगाने के लिए इस तरह का विरूद प्रदर्शन किया गया है करेंगे इस गाड़ी को धका कर घर ले जाने का मकसर सिर्फ रित्ता सा है कि थोड़ी देर जनता को यसा लगे कि पेट्रोल डीजल के जो भाव हुए उससे चक्के जाम हो सकते हमारा उद्देश किसी को अशुविता पुचाने का नहीं हम शमा भी चाते हैं उनके लिए लेकि जाजी और हंगामे के बीच पुलिस ने मधुमिलन से रीगल तक जाने के लिए युवा कॉंग्रेसियों को हलका बल प्रयोग कर रोका और ना मानने पर दरजन भर से ज्यादा युवा कॉंग्रेसियों को गिरफतार कर जेल भीश दिया गया इस दोरान बड़ी संख्या में युवा कॉंग्रेस के कारेकरतार रैली में विरूध प्रदरिशन करने पहुचे थे युरो रिपोर्ट, MP News, इन दौर